क्या आप भी अपने प्ले स्टोर से कोई भी एप्लीकेशन आप डाउनलोड करते हैं, यहाँ से आप कोई भी एप्लीकेशन आप डाउनलोड करते हैं और वो आपके home screen पे यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता है वो एप्लीकेशन, तो कैसे आपको देखने को मिलेगा और कैसे आपका एप्लीकेशन यहाँ पे शो होगा वही मैं आपको बताने वाला हूं और वही मैं आपको सिखाने वाला हूं कि अगर आप कोई भी नया एप्लीकेशन, नया ऐप आप डाउनलोड करते हैं या कोई आप game download करते हैं और वो आपके home screen पर यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा तभी आपको पता चलेगा। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो करते हैं स्टार्ट। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर से जो आप एप्लीकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं या game download करना चाहते हैं वो आपको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। जैसे आपका गेम या कोई भी एप्लीकेशन आपका डाउनलोड हो जाता है उसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आपका एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अगर वो एप्लीकेशन यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता है आपके होम पेज पर, यहाँ पे जैसा आपका सारा ऐप्स देखने को मिलता है, तब आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर अपना ऐप स्क्रीन ओपन करना है, या तो आप इसे ऐप ड्राइवर कह सकते हैं। आपको इसे ओपन करना है। जैसे आप इसे ओपन करेंगे यहाँ पे देखने को मिलेगा सर्च बार, आपको इस पे क्लिक करना है और जैसे ही आप सर्च बार पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको वो एप्लीकेशन सर्च करना है और यहाँ पे आपका आ जाएगा वो एप्लीकेशन। अगर नहीं आता है तो वो एप्लीकेशन आपको यहीं पे देखने को मिल जाएगा, यानी कि वो एप्लीकेशन आपको यहीं पे देखने को मिल जाएगा। अगर वो एप्लीकेशन आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है तब आपको करना क्या है, यहाँ से आपको बैक आना है। जैसे आप यहाँ से बैक आएंगे आपको एक मोबाइल फोन के अंदर, यानी कि अपने मोबाइल फोन के अंदर आपको एक एप्लीकेशन मिलेगा गेम लॉन्चर के नाम से, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके वो गेम देखने को मिल जाएंगे जो गेम आपके home screen पर देखने को नहीं मिलते हैं। तो यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको एक ब्लैक स्क्रीन, आपको इसे स्वाइप अप करना है, यानी कि ऊपर की तरफ करना है और यहाँ पे आपके वो सारे गेम देखने को मिल जाएंगे जो आपके home screen पर देखने को नहीं मिलते हैं। तो जैसा देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फ्री फायर है, मैंने फ्री फायर डाउनलोड किया था और वो हमारे home screen पे हमें देखने को नहीं मिल रहा था, तब मैंने यहाँ से उसे अपने home screen पे ऐड किया था। तो आपको करना क्या है, आपको उसी एप्लीकेशन पे यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे आप लॉन्ग प्रेस करेंगे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा रिमूव फ्रॉम गेम लॉन्चर, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा रिमूव का ऑप्शन, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ से आपका वो एप्लीकेशन रिमूव हो जाएगा और जैसे आपका एप्लीकेशन वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा आपके यहाँ पे home screen पे आपको देखने को मिल जाता है। अगर आपको यहीं देखने को नहीं मिल रहा है, फिर भी देखने को नहीं मिलता है, तो आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर सेटिंग ओपन करना है। जैसे आप सेटिंग ओपन करेंगे यहाँ पे मिलेगा आपको सर्च बार सेटिंग, आपको इस पे क्लिक करना है।
जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको सर्च करना है गेम लॉन्चर। जैसे मैंने यहाँ पे सर्च करके रखा है तो आपको इसे सर्च करना है। जैसे आप गेम लॉन्चर सर्च करेंगे और ये सेटिंग आपको मिल जाएगी एडवांस फीचर सेटिंग के अंदर गेम लॉन्चर, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे ये सेटिंग आपको देखने को मिल जाएगी। तो आपको इस सेटिंग को यहाँ से पूरी तरीके से बंद कर देना है और जैसे आप इस सेटिंग को यहाँ से बंद कर देंगे अब क्या होगा, जितने भी सारे आपके एप्लीकेशन जो हाइड थे वो आपको देखने को नहीं मिल रहे थे वो सारे एप्लीकेशन यहाँ पे आपको देखने को मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आपके सारे एप्लीकेशन आपको शो होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ऐसे आप अपने किसी भी एप्लीकेशन को अपने home screen पे ला सकते हैं। अगर फिर भी आपको नहीं देखने को मिलता है तो आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर अपना हिडन ऐप्स सेटिंग ओपन करना है, यानी कि जो जहां से आप एप्लीकेशन हाइड करते हैं, छुपाते हैं, वहां पे आपको चेक करना है कि आपने कभी उस एप्लीकेशन को हाइड तो नहीं किया है। अगर आपने हाइड किया है तो वहां से आपको उसे अनहाइड करना पड़ेगा। और फिर भी आपको यहाँ पे आपका एप्लीकेशन देखने को नहीं मिलता है तो आपको एक बार ये चेक कर लेना है कि जो आपने एप्लीकेशन डाउनलोड किया है उसका लेटेस्ट वर्जन जो है वो आपके मोबाइल फोन के अंदर काम कर रहा है या नहीं। कभी-कभी क्या होता है कि आप न्यू लेटेस्ट वर्जन में एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं और वो एप्लीकेशन आपके मोबाइल फोन के अंदर वर्क नहीं करता है और आपका जो मोबाइल फोन होता है वो यहाँ पे ओल्ड वर्जन में होता है और एप्लीकेशन न्यू वर्जन में हो जाता है, तो ऐसे वो एप्लीकेशन काम नहीं करता है और आपके home screen पर देखने को नहीं मिलता है। तो आपको ये तीन सेटिंग, ये तीन ट्रिक अप्लाई कर लेना है और सारा एप्लीकेशन आपका home screen पर देखने को मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं आशा करूंगा आज आपको पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।